Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे pizza base की recipe. जब भी हम घर पर pizza बनाते हैं तो रेडीमेड बेस का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसे आप बहुत ही आसानी से सिंपल सी recipe के साथ घर पर बना सकते हैं। आज हम सिर्फ pizza base की recipe देखेंगे और इसका इस्तेमाल करके हमें pizza कैसे बनाना है इसकी वीडियो हम आपके साथ जल्द ही शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। हमने 2 कप मैदा लिया है, वज़न के हिसाब से ये 250 ग्राम मैदा है। इसमें हम 2 टेबलस्पून सूजी यानी कि रवा ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून चीनी, हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून yeast यानी कि खमीर। हम यहाँ पर active yeast का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसे हमें अलग से एक्टिव करने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून तेल और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर इसका डो तैयार करेंगे। तो डो तैयार करने के लिए हमने गुनगुना पानी लिया है। पानी हम जो लेंगे वो ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गर्म। तो थोड़ा-थोड़ा करके गुनगुना पानी इसमें ऐड करते रहेंगे और इसका हमें बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। तो हमने यहाँ पर डो लगाने के लिए 1 कप गुनगुना पानी लिया था, लेकिन इसमें से 3 से 4 टेबलस्पून जितना पानी बच गया है। अब हम इस पर थोड़ा सा तेल अप्लाई करेंगे और हमें हाथों की मदद से आटे को इस तरह से मसलते रहना है और 5 मिनट तक हम इसी तरह इसे मसलते रहेंगे और पंच करते रहेंगे। और अब हम इसे कवर करके किचन में किसी गर्म जगह पे 1.5 से 2 घंटे के लिए रख देंगे। तो हमने इसे 2 घंटों के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं कि ये इसकी साइज़ में डबल हो चुका है। और अब हम इस पर थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे और इसे 1.5 से 2 मिनट के लिए हाथों से थोड़ा और मसल लेंगे। इसे इस तरह से मसलते रहेंगे और पंच करते रहेंगे। इससे पहले हमने आपके साथ देसी जवार के हेल्दी और टेस्टी pizza की recipe शेयर की है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
और अब हम इस डो को रोलिंग सरफेस पर रख कर हाथों से इसे थोड़ा फैला लेंगे। और डो को हमें इक्वल पोर्शन में डिवाइड करना है। तो इस तरह हम किसी शार्प नाइफ से इसे चार पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे। और अब हमें इसकी लोइयाँ बना लेनी है। तो हम स्मॉल साइज़ के pizza base बना रहे हैं। आप इसकी साइज़ को अपने हिसाब से थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। तो इतने आटे में से हमें इसके स्मॉल साइज़ के बेस बनाने के लिए चार लोइयाँ बना लेनी है। और अब हमें बाकी की लोइयों को एक साइड में रख कर कवर कर देना है। इसे कवर करके रखिएगा, नहीं तो ये ड्राई हो जाएगी। और एक लोई पर हम थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो इसे हमें थोड़ा मोटा ही बेलना है और इसका जो डायामीटर है वो छः से सात इंच का रखेंगे। ज़रूरत पड़े तो बेलते वक्त हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर लेंगे। तो छः से सात इंच की चौड़ाई में हमने इसे बेल कर तैयार कर लिया है और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। अब हमें इसे फोक से प्रिक कर लेना है। तो इसे अच्छे से प्रिक कर लेंगे ताकि ये ज़्यादा फूलेगा नहीं। अगर pizza base बिल्कुल राउंड नहीं हो रहा है तो आप इसे शेप देने के लिए इस तरह के किसी धार वाले बर्तन से काट लें। और अब हम इसे सेकेंगे तो इसे सेकने के लिए हमने यहाँ पर नीचे एक तवा रखा है और तवे पे हमने पैन रखा है। पहले हमने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया ताकि पैन गर्म हो जाए। और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इस पर pizza base रखेंगे और इसे कवर करके एक तरफ से दो मिनट के लिए सिकने देंगे। तो इसे एक तरफ से सिकते हुए दो मिनट हो चुकी है और अब देखेंगे कि ये थोड़ा फूलने लगा है। तो अब हम इसे पलट देंगे और फिर से इसे कवर करके दूसरी तरफ से भी मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए सेक लेंगे। तो दोनों तरफ से दो दो मिनट के लिए यानी कि टोटल चार मिनट के लिए हमने इसे सेक लिया है और यहाँ पर हमारा एक pizza base बनकर तैयार है। और इसी तरह हमें बाकी के pizza base बेल कर फोक से उसे प्रिक करना है और मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से दो दो मिनट के लिए सेक लेना है। तो देखा आपने, घर पर बहुत ही आसानी से पैन में pizza base बनाना कितना आसान है। बगैर ओवन के आप इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बना सकते हैं। एक बार बेस बनाने के बाद आप इन्हें किसी पॉलीथीन में रख कर फ्रीज़ में तीन से चार दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। और इससे बने हुए pizza की recipe हम आपके साथ जल्द ही शेयर करेंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।